हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Navishgarden में। दोस्तों आज हम अपने पौधों के अंदर खाद डालने वाले हैं। अभी ये बारिश का सीज़न चला हुआ है और इस टाइम पर पौधों के अंदर अगर हम वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद अगर डाल देते हैं तो पौधों में एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिलती है। क्योंकि इस समय पर दोस्तों पौधे जो होते हैं वो अपना लगभग न्यूट्रिशंस खो देते हैं। ऊपर से बारिश होती रहती है और पौधों में ड्रेनेज से उसका सारा न्यूट्रिशन जो है वो बाहर चला जाता है। अगर बारिश थोड़ी सी कम होने के बाद जब यूँ लगे कि बारिश कम हो गई, 3-4 बारिश हो चुकी है और अब बारिश जो है कम ही होगी, उस टाइम पर अगर हम इसमें कंपोस्ट डाल देते हैं अपने पौधों के अंदर तो पौधों में ज़बरदस्त ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। क्योंकि बारिश के बाद सर्दियाँ आ जाती है दोस्तों और सर्दियों में फिर पौधे डोरमेंसी में चले जाते हैं। उस टाइम पर वो खाना बनाते नहीं हैं और ना ही अपने लिए उनको किसी खाद या fertilizer की ज़रूरत होती है। तो इस समय पर आप इनके अंदर जो है वो गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट डालें। कितनी मात्रा में डालनी है दोस्तों, किस तरीके से डालनी है, आज हम वो सब डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। दोस्तों ये मेरे पास एक जो है, मैं अपने लोकल एरिया से गौशाला से ही इस खाद को लेकर के आया हूँ। ये 1-1.5 साल पुरानी गोबर की खाद है दोस्तों, जो कि बिल्कुल वर्मी कंपोस्ट के इक्वल होगी। तो हम इसको इसमें निकाल लेते हैं और आपको साथ के साथ फिर मैं दिखाता हूँ कि हम कितनी कितनी मात्रा में इसको यूज करेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल ही वर्मी कंपोस्ट के इक्वल जो है ये खाद है और कितनी पुरानी और ब्लैक खाद है दोस्तों। डायरेक्ट ताज़ा गोबर की खाद आप नहीं डालें, क्योंकि अगर डायरेक्ट गोबर की सूखी हुई खाद डाल देंगे तो पौधे के जलने का खतरा रहता है, क्योंकि उसके अंदर जो है वो सल्फ़र और बाकी चीज़ें ज़्यादा मात्रा में होती है, जिसकी वजह से पौधे जल सकते हैं दोस्तों। लेकिन ये क्या है कि एक साल के बाद इसके अंदर जो जितने भी इसके अंदर पोषक तत्व हैं वो पूरी मात्रा में आ जाते हैं दोस्तों। और दूसरा जो है नाइट्रोजन की भरपूर मात्रा इसके अंदर फुल हो जाती है और अब आपके पौधों को ये नाइट्रोजन देने में सक्षम है और ये आपके पौधे में 6 महीने तक बिल्कुल अच्छे से चलती रहेगी। 6 महीने के बाद आपको इसको दोबारा डालने की ज़रूरत होगी दोस्तों। 6 महीने तक आप बिना सोचे इसको आसानी से अपने गमलों में यूज कर सकते हैं। इसका कोई भी बैड इफेक्ट नहीं होता, आपका गमला जो पौधा वो मरेगा नहीं और बड़े ही अच्छे से पौधा ग्रोथ लेगा। मैं ये डालने के बाद आपको 10-15 दिन के बाद इसकी अपडेट भी दिखाऊंगा दोस्तों के पौधों के अंदर कितनी ज़्यादा ग्रोथ हुई है। ये देखिए दोस्तों, मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखा देता हूँ। ये इस तरीके की खाद है जिसके अंदर हमने देखिए ये इस तरीके की खाद है दोस्तों, जो कि बहुत ही अच्छी खाद है पौधों के लिए और पौधों में इससे ज़बरदस्त जो है वो ग्रोथ होने वाली है दोस्तों। अभी मेरे पौधों के अंदर आप ग्रोथ देख सकते हैं कैसी ग्रोथ है। मैं अभी आपको ग्रोथ दिखा देता हूं और ये डालने के बाद फिर से ग्रोथ दिखाऊंगा दोस्तों। अभी सारे गमलों के अंदर लगभग अब मेरे गमलों की ग्रोथ देख सकते हैं कितनी कितनी पौधों की ग्रोथ है। और आज से 15 दिन के बाद अपडेट दिखाऊँगा आपको और उसके बाद फिर आप देखना कि पौधों में कितनी ज़्यादा घनी जो है वो पत्तियां और उनकी स्टेम जो है वो कितनी ज़्यादा बूस्ट हो जाएंगी दोस्तों। ये देखिए अभी मेरे इन पत्तियों का साइज़ देख सकते हैं आप कैसा है, और पौधों में अभी न्यूट्रिशंस की कमी आ चुकी है और इस समय पर इनके अंदर खाद देना बहुत ही ज़रूरी है। आपको भी मैं यह रिकमेंड करता हूं दोस्तों कि आप भी जल्दी से जल्दी इन दिनों में अपने पौधों को खाद दे दीजिए। अगर आपको ये नहीं मिले, गोबर की खाद अवेलेबल ना हो आपके आसपास, तो आप वर्मी कंपोस्ट का एक बैग जो है 20 या 30 किलो का दोस्तों अपने गमलों के हिसाब से आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। ऑनलाइन जो है अमेज़न, फ्लिपकार्ट और जितनी भी ये सोशल साइट्स हैं, मीशो वगैरह, इन सभी के ऊपर ये चीज़ें अवेलेबल हैं दोस्तों। आपको होम डिलीवरी मिल जाएगी इनकी और घर पे ही आपकी ये चीज़ें आ जाएंगी, आप आसानी से उनका यूज कर सकते हैं। वर्मी कंपोस्ट की भी उतनी ही मात्रा डालनी है जितनी मैं इसकी डाल रहा हूँ दोस्तों, बल्कि वर्मी कंपोस्ट को तो इससे भी कम मात्रा में आपको यूज करना होगा। तो चलिए अब हम दिखाते हैं आपको कि कितनी मात्रा में हम किस गमले में यूज करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, ये 12 इंची के पोट हैं और 12 इंची के गमले में हम कोई भी एक इस तरीके से पैमाना ले लेंगे, कोई भी एक माप कर लेंगे दोस्तों। 2 से 3 मुट्ठी उसके अंदर, 2 मुट्ठी या 3 मुट्ठी, इस तरीके से 2 मुट्ठी हो या फिर 3 मुट्ठी हो, वही हमको उसके अंदर यूज करनी है। जैसे कि ये देखिए 12 इंच का गमला है, इसके अंदर मैंने 3 मुट्ठी खाद की डाली दोस्तों। अगर गोबर की खाद है तो आप 3 मुट्ठी डाल सकते हैं, अगर वर्मी कंपोस्ट है तो आपको 2 मुट्ठी या फिर 1.5 मुट्ठी में ही काम चलाना होगा, क्योंकि वो इससे भी थोड़ी सी तेज़ होती है दोस्तों। इस तरीके से हम इसके अंदर डाल देंगे और अब उसके अंदर 1 इंच जगह जो है दोस्तों वो खाली रखेंगे। 1 इंच जगह खाली रखने का बेनिफिट क्या होगा, क्योंकि 1 इंच जगह खाली रखने से उसके अंदर हमको पानी भी डालना होगा और पानी की इतनी ही मात्रा हम डालेंगे दोस्तों जितनी मात्रा के इसके अंदर आ जाए और ये कंपोस्ट हमारी बाहर नहीं निकले। कभी ऐसा ना हो कि आप पानी की ज़्यादा मात्रा इसके अंदर डाल दें और ये जितनी भी कंपोस्ट है वो सारी की सारी बाहर निकल जाए। दूसरा हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, इसके अंदर जैसे कि अब हमने इसके अंदर खाद डाल दी इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से हमने इसके अंदर खाद डाल दी दोस्तों। अब खाद डाल करके अगर आपके पास मिट्टी अवेलेबल है, अभी मेरे पास है नहीं, मैं दिन में लेकर के आऊँगा और इसके ऊपर से थोड़ी थोड़ी सी डाल दूँगा। अगर आपके पास मिट्टी है तो आप वो मिट्टी इसके ऊपर से थोड़ी थोड़ी सी इस तरीके से कवर कर दीजिएगा और मिट्टी के कवर करने के बाद ये खाद जो है वो अच्छे से इसके अंदर डिजोल्व हो जाएगी और अंदर चली जाएगी दोस्तों, बाहर नहीं जाएगी और जल्दी से जल्दी जो है पौधा उसको गेन कर लेगा और पौधे में फिर आपको एक अलग ही ग्रोथ जो है वो देखने को मिलेगी। इससे पौधे पे कोई भी बैड इफेक्ट नहीं पड़ने वाला दोस्तों। आप याद रखें, अगर गमले में मिट्टी ज़्यादा है, अगर मिट्टी से गमला भरा हुआ, पूरा गमला भरा हुआ, तो उसकी मिट्टी निकाल दे, कम से कम 2 इंच तक मिट्टी निकाल दे दोस्तों। 2 इंच मिट्टी निकालने के बाद 1 इंच तक तो खाद आ जाएगी, उसके ऊपर से थोड़ी थोड़ी सी लेयर उसके ऊपर मिट्टी की हो जाएगी और उसके बाद फिर आप उसके अंदर 1 इंच जगह ऐसी छोड़ दें जिसमें पानी आ सके दोस्तों। और अब जो है सर्दियों तक पानी की रिक्वायरमेंट पौधों को कम रहेगी, क्योंकि इस टाइम पर जो है अब सर्दियां स्टार्ट हो जाएंगी थोड़े दिनों के बाद में, तो पानी इतना नहीं लगेगा पौधों में, नॉर्मल पानी से ही पौधों की ग्रोथ होती रहेगी। दूसरा दोस्तों सबसे बड़ी बात, ये जो खाद है वो आप इंडोर या आउटडोर दोनों में डाल सकते हैं। अगर आपके पास इंडोर plant है तब भी आप उसमें भी डाल सकते हैं, आउटडोर है उसमें भी डाल सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और ये ईजिली अवेलेबल है दोस्तों, हर शहर में, हर गाँव में, गाँव में तो होती ही है, शहरों में भी आपको आसानी से मिल जाएगी। अगर आप Gardening करते हैं तो आप ईजिली इस चीज़ को अवेलेबल करवा सकते हैं। और फिर भी अगर आप मान लो किसी ऐसी जगह पर रहते हैं जहाँ पर नियर अबाउट ये सब चीज़ें नहीं हैं, तो आप ऑनलाइन चीज़ें मंगवाइए, ऑनलाइन आपको ये आसानी से मिल जाएंगे दोस्तों, तो आप उसका यूज कीजिए। अगर आप वर्मी कंपोस्ट यूज कर रहे हैं तो आप उसकी मात्रा थोड़ी सी कम रखें। और अब इसके बाद दोस्तों आपको कुछ भी और डालने की ज़रूरत नहीं है। आपको बहुत सारे लोग ऐसे कहते मिलेंगे कि आप ये fertilizer डालिए, वो डालिए, इससे आप ग्रोथ देखिए, उससे ग्रोथ देखिए। दोस्तों आज तक का इतिहास है, हिस्ट्री गवाह है इस चीज़ की कि भारतीय कृषि में, भारतीय खेती में सबसे बड़ा योगदान जो है वो गोबर की खाद का रहा है। और इसमें जो फसलें होती हैं इतने बड़े लेवल पर, इतने हेक्टेयर्स के अंदर हम फसलें उगाते हैं, और वहाँ पर भी इन्हीं की ट्रॉलियाँ भर भर के, जो गौशाला होती है वहीं से इन्हीं की ट्रॉलियाँ भर भर के खेतों में जाती हैं। और फसल उगाने से पहले उस पूरे खेत के अंदर इसको एक बार डाल दिया जाता है और उस पूरी फसल के दौरान वही खाद जो है काम आती है दोस्तों। और उसके अंदर इतनी ज़बरदस्त फसल होती है, आप सोच नहीं सकते। जितनी हम केमिकल fertilizer को यूज करते हैं उससे डबल ग्रोथ ये चीज़ें देती है दोस्तों आपको। केमिकल जो है वो बैड इफेक्ट डालते हैं पौधों के ऊपर, लेकिन ये बिल्कुल ऑर्गेनिक है, इसके अंदर कोई भी केमिकल का यूज नहीं है, बल्कि इसके अंदर जो पौधों को खुशी मिलती है, इससे जो खाना मिलता है, इसमें जितनी नाइट्रोजन होती है वो आर्टिफिशियल fertilizer नहीं दे सकते दोस्तों। ये अद्भुत है, इसका आप एक बार यूज करके ज़रूर देखिए, आपको इसके रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे और आप दोबारा से फिर से मुझे ज़रूर कहोगे कि ऐसी ही खाद हमको अपने पौधों के अंदर यूज करनी है। दोस्तों अगर आज का यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों अगर आपको किसी भी पौधे से जुड़ी हुई जानकारी चाहिए तो आप इस चैनल को विजिट कर सकते हैं या फिर मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पौधे से रिलेटेड जानकारी आपके साथ शेयर कर दूंगा। उसकी प्रोपागेशन कैसे करते, कोई भी पौधा क्यों ना हो, मेरे पास लगभग सभी वैरायटी के पौधे अवेलेबल है दोस्तों, एक दो को छोड़ करके जो यहाँ पर नहीं हो सकते। मेरा नॉर्थ ईस्ट के अंदर, नॉर्थ वेस्ट के अंदर मेरा जो ये रेजिडेंस है दोस्तों, यहाँ पर हरियाणा से संबंधित है। यहाँ पर जो पौधे अवेलेबल हो सकते हैं वो सारे मेरे पास जो हैं दोस्तों, और उनकी बड़े ही अच्छे से ग्रोथ हो रही है। एक 10 से 15 दिन के बाद जब मैं दोबारा से आपको इनकी ग्रोथ अपडेट करके दिखाऊंगा, उस टाइम पर अपने पूरे गार्डन का विजिट आपको करवाऊंगा और उस टाइम पर सभी पौधों के बारे में आपको बताऊंगा दोस्तों कि किस पौधे की क्या केयर है और किस तरीके से उसके अंदर हमको देखभाल करने की ज़रूरत होती है और उसकी कटिंग, प्रोपागेशन, उसकी बीज से सीडलिंग, ये सब चीज़ें हम उस टाइम पर डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर, बाय बाय।